अपने फैवरिट हीरो के बारे में जानने की उत्सुकता तो सब को होती है कि वो क्या खाते हैं क्या पहनते हैं उन्हें क्या पसंद है और क्या नहीं वैल तो इस वीडियो में हम आपको ये बताने वाले हैं कि भोजपुरी के तीनो सुपरिस्टार पमन सिंग नि रहुआ और खे सारी लालियादव के एक दिन के खाने का खर्च कितना है यानि कि एक दिन में ये तीनों सुपरिस्टार कितना खर्च करते हैं अपने खाने पर वीडियो बहुत इंट्रस्टिंग है तो वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आव वीडियो को लाइक कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब कर ली जर वीडियो देखने के बाद इससे सेयर जरूर करें तो सबसे पहले बात कर लेते हैं दिनेस लालियाद और निरहुआ की निरहुआ को भोजपुरी इंड़स्टि में जूबले स्टार कहा जाता है अब एक्टर की लाइफ है तो भाग दोड एक्षन ये सब तो करना ही पड़ता है और ये सब करने के लिए उनको फिट रहना भी ज्यादा जरूरी है इसलिए कोई भी एक्टर आम आदमी की तरह खाना नहीं खाते उनका खाना हमारे मुकाबले बहुत हेल्दी होता है और फिट रहने के लिए एक्सरसाइज तो जरूरी है ही लेकिन उसके साथ सही डायट भी जरूरी है इसलिए सब ही एक्टर और एक्टरेस अपने खाने पर बहुत खर्चा करते हैं तो निरहुआ के एक दिन के खाने का खर्च है बारा हजार जी हाँ एक दिन में निरहुआ अपने खाने पर बारा हजार उपए खर्च करते हैं अब बात कर लेते हैं पावर स्टार पवन सिंग की पवन सिंग भी खाने के बहुत सौकीन है लेकिन ये ऐसे फिल्ड में है जिसमें ये चाहकर भी अपने मन मुताबिक नहीं खा सकते और इनका भी रीजन फिटनेस ही है अब हम आपको बता दे कि पवन सिंग अपने डायेट के हिसाब से एक दिन में कितना पैसा खर्चा करते हैं अपने खाने पर तो पवन सिंगं के एक दिन के खाने का खर्च 15,000 है जी हाँ पवन सिंगं सिर्फ एक दिन में अपने खाने पर 15,000 रुपए खर्च करते हैं अब आते हैं ट्रेंडिंग स्टार सुपरिस्टार खेसारी लाल याद आओ तो खेसारी भोजपूरी के सारे एक्टर के मुकाबले सबसे ज़्यादा अपनी फिटनेस अपनी बॉड़ी पर ध्यान देते हैं और बाकी हीरो के मुकाबले खेसारी सबसे ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं फिल्मों में सर्टलेस भी होते हैं और पूरे भोजपुरी इंडस्ट्री में खेसारी के बॉड़ी के आगे कोई भी हीरो नहीं टिक पाएगा अब बात कर ले खेसारी के एक दिन के खाने के खर्च का तो खेसारी के एक दिन के खाने का खर्च 20,000 है जी हां खेसारी सिर्फ एक दिन में अपने खाने पर 20,000 रुपए खर्च करते हैं वेल तो हमने आपको बताया भोजपुरी के तीन सुपरिश्टारों के एक दिन के खाने के खर्च के बारे में वेल इस वीडियो को देखने के बाद आप सबकी क्या है राय बताये हमें नीचे कमेंट बॉक्स में